इस प्रूडिक इंदर बैक्स्पीन करने वालों बैटल तुरवन की आने वाले एपिसोड की नोवल को जापर आपने लास्ट एपिसोड के अदर देखा था कि जिया ने बहुती मुस्किल के साथ नायन को भी पास करा दिया तो उस चेक पॉइंट को जिसे देखकर जियान बुलता है अभी कली मैं इस पॉईजन को निकाल दा दूगा मगर अभी कली जो मेरी करेंट इस्टेज वो कफी दा कमें से निकालने के लिए जियान से बोलते कि मैं तुम्हें डाउजों बना दूगा ये संदिक है जियान जर्ट से मांजा था इस ओपर के लिए और यही से स्टार्ट ने ओधा होती है नियुव एपिसोड की जोकि नोवल बेस्ट होगा तबी जियान से बोलते कि अभी कले तुम्हें बापे सबस ज जाएगा, मगर हम लोगों की बुरी किस्मत, उसके अंदर इतना खतरना पोईजन मिल गया, और अब वो सीक्रेट जाएगे की मज़े लेगा एक आउटसाइडर, ये संदिकी जिन को बोलते के तुम थोड़ी से पागल हो गया, क्योंकि उस जगे में कल्टिवेशन करनी की वार्यर बन गया, इस बज़े से उस लड़की के बीच में और हमारी बीच में जो टील हुई हुए, एक तुम बराबरी के हुई है, ये से उनके जिन के वोलते के बिलकुल भी नहीं, क्योंकि अभीकले जो तुमारी बोड़ी के अंदर जो पोईजन है, उसके मदर से तुम ब्लड पूल के उपर आजाता है, जब पर अभीकले आट लोग खड़े हुए होते हैं और उनमें एक हरामी लड़का होता है, जो की आसपास के लोगों को देख रहा होते हैं, तभी उसकी नज़े नायन के उपर पड़ती हैं, जिसे देखकर बोलते हैं कि अभीकले इस चे पता है, मगर जो मेरा साती तब हूँ मुझे इस फी मुश्किल से यहां तक लेके आया है, इस पजे से मैं भी यहां से पीछे नहीं अटने वाली हूँ, लेकिन अगर यही बत मुश से जियान बोलते हैं तो मैं डेफिनिट नहीं पीछे हट जाओंगी, मगर तुमारे कहने तो बिल्कुल भी यहां से पीछे नहीं अटने वाली हूँ यह संदिकन वो बंदा असन लगता और नायन से बोलता है वोन कुछ लड़कियों में से हो जो कि दूसरी की मदद से यहां तक पहुंचती है वो भी अपने वाड़ी को बीचकर जो कि तुम अपनी खूबसूरती की अलावा उस लड़के को कुछ भी नहीं दे सकती हो और यहां पे जब यह सब बाते चल दी होती है और वो सभी चुप-चुप से एक जगे पे खड़े रहती मगर तभी अचनक से जो नायन होती होसे मानने के लिए जयान लगती मगर तभी नायन की हंते की उपर कोई आत रखता है और वो कोई और नीव होता है जयान और बोलता है कि नायन को यहां से पीचे हड़ जाना चाहिए क्योंकि वो इस ब्लड पूल में कल्टिवीशन करने के लिए काबिल नहीं है वह भी वनता जब जब जियान को देखता है तो वो इस के तुम से पसीरे छोड़ जाते मगर अभी वो ऐसे हार नहीं मान सकता है अगर उसने आपे गुटने टेक दिये तो सभी लोग के सामने उसका पोपट हो जाए इस बज़े से उसका सिर्फ एक ही माना था जी फटे तो फटे पर नवा भी ना गटी बगर अपे जित्ती भी लोगों ते किसी की चूखी आबाज भी निकलती और चुप-चाप से अपने लेगे पर खड़ी रहती है यह देखके वो इचारे बंदे की हालत और वीज़ा खरावन लगती है और उसकी जो डायलोग बाज यह होती है वो सभी की सभी उने पर धरी की धरी रह जाती है तभी जैन उसके पास जाता और बोलता कि बाई साथ आप तो ठीक है ना क्योंकि पूल के अंदर आठ सीट है और अब जो लोग बचे वो भी आठ है इस बज़े से अब तो में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी ना और यह पर यह सब देखे हो आप जित्ती भी लोगों थे सभी के सभी काफिदा हैरों जाती है मगर यह पर जो अभी के लिए चारो पेडिन के लोगो थे और नहीं इस बास से कोई भी गंटा पर नहीं पढ़ता हूँ एकदम से चिल मोड में खड़े हुए थे जोग लेविल की वाडिर बेज दिये थे इसलिए प्लीस उस गटिया पेडिन को मेरे से कंपेर तो बिल्कुल भी मत करो यह सुन्दिकन जो मिस फैंग होती हो काफिदा बढ़ा जाती और बोलती है जिसन्दिकन जाने एक स्माइल के साथ बोलता है कि अगर तुम कभी भी भी टेस्ट करने का मन करें तो तुम कभी भी और कहीं पर भी आ जाना बंदा हाजिर हो जाएगा जिसन्दिकन मिस फैंग की उपस से नीचे तक जल जाती मगर वो अपने गुस्से को सांथ करती और अभी ब्लड माउंटेन फूल की तरफ देखने लगती है क्योंकि वो कुछी देर के अंदर अपियर होने वाला है और उसके अंदर एक लिमेट अमाउंट के अंदर ही एनर्जी है जैसे उसे जल से जल एपसोब करना है इस बज़े से वो जियान के साथ डायलोग बाजी नहीं करती है और जियान भी यह देखता है तो जियान भी उसे छोड़ देता और नायन के पास चला जाता है आंगे की तरह बढ़ रही होती है और तभी वो अपने दिल की कुछ बात बोलने बाल ने होती है तभी वहाँ पर एक बहुती बड़ा एनर्जी का ब्लास्ट होता जो की काफी कलरफुल होता है जो सीधा हेवी ब्लड माउंटेन फूल से ठकरा है ता जिससे सेंस करते हैं दिल करके और भी दो पॉफल होती जा रही थी इस बज़े से जो आसपास का मौल होता हो वह थोड़ा सा खराब उन लगता है यह देखते हैं सभी लोग अपनी दोईकी से अपनी बॉड़ी को कवर कर लेती है जोकि यहाँ पर अभी के लिए जित्ते भी लोग खड़े थे सभी के सभी कफी दा पॉफल थे कि कि वो यंग जनरेशन के टॉप क्लास के वोरियर थे और तभी हेवी बॉर्ड माउंटेट पूल के अंदर से एक बहुती वड़ा एनरजी का ब्लास्ट होता है जिस बज़े से ओपर चौता फ्लाइट पहल जाती है मगर वो ज्यादा दे पूल के नीचे मत जाना वो तुमारे लिए काफी दा खतना हो सकता है और साथी मेरा तुमे इंद्जार मत करना इस एवी ब्लड माउंट पूल से निकलने के बाद क्योंकि मुझे यहाँ पर काफी दा लंबर टाइम लगने वाला है और फिर चारों पर इंगे डिसाविलों को देखता है जो कि अभी ब्लड माउंटेर पूल के बेस्ट एरिया को कैप्चर करना चाते थे यह देखके जियान बुलता है कि अभी ब्लड मुझे यहाँ पर इ इरियस में हो जिससे तुमारे उपर किसी का ध्यान नी जाएगा और तुम्हें कोई परिशान भी नहीं करेगा मगर जो एनर्जी वो तुमारे लिए काफी दा फाइदे बंद रहेगी जिस उनकी नायन हमें सार इला देती और गोलती कि थैंक यू सो मच इतनी मेरी मदद कर परिशान नायन हमें से एकडम फैली पुरसत में गाइब हो जाती हुए पर जियान एकडम ने शॉक हो जाता है क्योंकि ये सुन्दीगन जियान की दिल में कफी दा सवाल आ गए थी मगर अभी के लिए नायन हमें से गया पने मन में सोच लगता है आखिर मेरी सेटिंग फ् फायर पैजन की जो मातरा थी वह दीरे दीरे बढ़ने लगी थी इसी बज़े से अब जियान को देखने में भी काफी दा प्रॉब्लम हो रही होती और जियान ने आपे अपनी स्पिचल पावर कभी यूज नहीं कर पा रहा था इस बज़े जियान को आगे जाने में पावर कईजन को बढ़ती जारी थी और यह चीज़ेन को भी कफी दा इरिटेट कर रही होती क्योंकि जयान ने आज से पहले इतिक खत्यनक पोईजन से डिल नहीं की थी और यह सब चीज़े इसलिए होती और यह ज्यान पास्मेंट तक कंटियों ट्रेवल करता रहता तब ह अचानक से जो स्केलिटन होता हो चमकने लगता है जिसे देखके जियान की चेरे पे एक स्माइल आजा दी तबी जियान की नेजर पड़ती एक बेरियर की उपर जब पर अभी के जट से अपनी ग्रीन लोटस फ्लिम को बायन निकाल लेता और उस फायर पोईजन को रोकने अपनी बोड़ी के अंदर एंटर कनने से और साथी उस के अंदर गुसने लगता और यह फिर जो फायर पईजन होता वो बायर भी आ जाता जाता जा पर अबी के लिए बागी की लोग क्ल्टिवेशन कर रहे होते हैं और वो भी अपनी दोएकी की मदद से उसे रोकने की जब पर जियन को अभी लिए हो पे काफी दा एनर्जी तो महसूस हो रही थी मगर साथी साथ जो पॉइसन तो भी बहुत ही जादा था मगर जियन इस पात पर ज्यान नहीं देता और क्रॉस लेक करके बैठ जाता और अपनी कल्टिविशन करने लगता मगर जैसे जियन अपनी जाता चीजी है काफी लबी time से एक दूस्रे के साथ थी इस पज़े से poison और एनर्जी एक दूसरे में कंबाइन हो चुकिती है यो तो जैन के पास heavenly flame ती जिस पज़े पो third ocean को एनर्जी को अलग लग कर रही थी मगर तब जो energy होती है वह थोड़ी से poison को जूड़ी के लोग जाती और वो बायर की एनरजी को बहुती बुड़ी तरीक से चूसने लगता है जो कि 6000 की रशियन वह आज सॉई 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 गलत हो गया और अब इक लिए जियान की पूरी बॉड़ी होती वह एनरजी को कंजूम करी होती जिस बज़े से उसकी पूरी नसर के अंदर रही होत बहुती जल्दी इता भी जल्दी नहीं होने वादा था जियान को ये तो पता था अभी के लिए उसे अगर डाउंग की पीक पे पहुंशा तो कम से कम उसे एक महीन ने यहापर ट्रेनिंग करनी पड़े ही कंटिन्यू क्योंकि अभी के लिए जियान को बिल्कुल भी जल्दी डाउंग की पीक पे पहुंचागा मगर अभी के लिए उसका जो लाग्स है वो डाउंग है और वाँ तक उसे पहुंचने के लिए अभी के लिए उसे और भी दर टाइम लगने वाला है इसी बज़े जियान अपनी कल्टिवेशन को कंटिन्यू रखता है और इसी जन को सोचते हैं और फिर अपनी इलूजन बाडी को बायन निकाले था जो कि क्रॉस लेकर करके बैठ जाती और एनर्जी उ कंसूम करने लगती है और यह जान की जन कफिता है और फिर वो भी क्रॉस लेकर करके बैठ जाता अपनी कल्टिवेशन स्टेच के अंदर क्योंकि जन अभी क्लिए जल से जल डौउजन पे पहुचना चाहता था गियर इस एपिसोड के जल से जल चाहिए तो इस वीडियो पर करा दिजी 10 की लैक और 1 की कि 성ative केंडर बताना कि आप लोग कितने जद्धा excited to master yawlo से मिलने के लिए जो कि हमारे battle 11 के बबर सेरे मगर अभी के लिए उनकी अलगा फोड़ी सी खराब है मदर अभी के लिए मेरी बात किये तो मैं तो बहुती ज़ाए excited to master yawlo से मिलने के लिए कोट फिलाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इता ही मैं मिलता हूँ अपसे ने शुडियो में तब तक लिए आप सभी को बहुत सारा प्यार